दोस्तों, भारतीय टीम से दो खतरनाक बाहर हो चुके हैं तीसरे टेस्ट मुकाबले से पहले। तो क्या है पूरी खबर जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, इसमें भारत और इंग्लैंड के बीच में पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का आगाज हो चुका है, जहां पर दोस्तों दो टेस्ट मुकाबले खेले जा चुके हैं और इंग्लैंड की टीम भारत के दौरे पर आई है पांचों टेस्ट मुकाबले खेलने के लिए। वहीं आपको बता दें कि इंग्लैंड की टीम ने पहला टेस्ट मुकाबला अट्ठाईस रनों के छोटे अंतर से दोस्तों जीत लिया था और उसके बाद दोस्तों भारतीय टीम ने बहुत ही समझदार तरीके से दोस्तों वापसी करी और खतरनाक तरीके से दोस्तों दूसरे टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम ने इंग्लैंड टीम को दोस्तों 106 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया। अब दोस्तों तीसरा टेस्ट मुकाबला जो कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच में खेला जाएगा वो दोस्तों भारतीय समय अनुसार आपको बता दें तो सुबह के नौ बजे आपका टॉस होगा और साढ़े नौ बजे आपकी पहली गेंद फेंकी जाएगी और यह मुकाबला आपको राजकोट में देखने को मिलेगा, जो कि पंद्रह फरवरी से लेकर के उन्नीस फरवरी के बीच में तीसरा टेस्ट मुकाबला चलने वाला इंडिया और इंग्लैंड के बीच में। वहीं आपको बता दें कि भारतीय टीम में दोस्तों अब दो खतरनाक खिलाड़ी बाहर हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों अब विराट कोहली की भी वापसी होगी तीसरे टेस्ट मुकाबले में, जो कि आपको बता दें तो पहले दो टेस्ट मुकाबले विराट कोहली नहीं खेले थे इंडिया टीम में। अब वहीं दोस्तों तीसरे टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली की वापसी हो चुकी है। तो आपको बता दें कि यहाँ पे श्रेयस अय्यर दोस्तों यहाँ पे नहीं खिलाया जाएगा, क्योंकि इनका दोस्तों प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा था दोनों टेस्ट के मुकाबले में। वहीं शुभमन गिल का भी पहला टेस्ट मुकाबला सही नहीं था, लेकिन दूसरे टेस्ट मुकाबले में एक सौ चार रनों की शतकीय पारी खेले थे दोस्तों, जो कि शुभमन गिल। तो इनका कहीं ना कहीं मौका यहाँ पे पक्का है। वहीं रजत पाटीदार तो आपके दोस्तों खेलते नजर आएंगे। और दोस्तों वहीं आपको बता दें तो के एस भरत की जगह दोस्तों आप Klrahul दोस्तों यहाँ पे वापसी करेंगे, क्योंकि के एस भरत का भी दोनों टेस्ट मुकाबले में प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा था। तो अब दोस्तों पहले टेस्ट मुकाबले में जो आपके यहाँ पे Klrahul खेले थे, लेकिन दूसरे टेस्ट मुकाबले में के एस भरत को मौका दिया गया था, लेकिन उन्होंने कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं किया था। तो अब दोस्तों यहाँ पे Klrahul की फिर से वापसी हो जाएगी दोस्तों तीसरे टेस्ट मुकाबले में, जो कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच में। तो आप लोग का दोस्तों क्या अनुमानित है कि तीसरा टेस्ट मुकाबला भारतीय टीम जीत पाएगी? तो आप लोग की अपनी राय कमेंट करके वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।